हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ ऐसा नाश्ता या स्नैक कर लो या नाश्ता कर लो कि बनाऊंगी गेहूं के आटे से, जिसे आप टी टाइम पे भी खा सकते हैं, कभी सफ़र में जा रहे हैं तो भी लेके जा सकते हैं, बच्चे के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, या बच्चे कभी छोटी मोटी भूख हो, कभी थोड़ी सी भूख लगी हो तो भी आप इस नाश्ते को खा सकते हैं। चलिए इसके नाश्ता बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले हम लेंगे गेहूं का आटा। ये हम बनाएंगे गेहूं का के आटे से, जिससे हम रोटियां बनाते हैं वही वाला ये आटा है। ये ज़्यादा हेल्दी रहता है, मैदा से भी रहती है, मैदे से भी स्नैक अच्छा बनता है, लेकिन मैदे से ज़्यादा हेल्दी ये आटा रहता है। तो इसलिए मैं आटे का से बनाऊंगी नाश्ता। तो इसके लिए मैंने एक कटोरा भर के ये आटा ले लिया है और इसमें मैं थोड़ा सा डालूंगी बेसन। दो तीन चम्मच के करीब मैंने ये बेसन लिया है और साथ में सूजी ली है, दो तीन चम्मच के करीब मैंने ये सूजी ली है। चलिए देख लेते हैं ये नाश्ता कैसे बनता है। इन्हें करेंगे एक साइड पे। सबसे पहले हम एक बड़ा सा बर्तन ले लेंगे। इस तरह से कोई भी बर्तन ले लें, एक छन्नी ले लेंगे। हम सबसे पहले आटे को छान लेते हैं। आटा छान के लेना चाहिए, जिससे कि कोई भी इसमें कण वगैरह होंगे, जो भी पत्थर वगैरह रहते हैं कई बार, तो वो सारे निकल जाएंगे। इस तरह से हम आटे को छान लेंगे। ये बेसन भी छान लेते हैं। तीनों चीज़ों को हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये मैंने फुल चम्मच, बड़े वाला चम्मच जो रहता है वो दो दो चम्मच मैंने बेसन और सूजी को लिया है। मिक्स कर लेंगे ताकि सूजी और बेसन जो है हमारा अच्छी तरह से आटे में मिक्स हो जाए। अब इसमें डालेंगे डालेंगे हम थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा नमक। नमक मैंने लिया है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। अजवाइन को मैंने बहुत ज़्यादा लिया है, मैं अच्छी तरह से अजवाइन को डालूंगी जिससे हम इसमें टेस्ट अजवाइन का बहुत अच्छा आएगा। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। मिक्स कर लेंगे, इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम थोड़ा थोड़ा सा इसमें मोयन डालेंगे, घी डाल के इसका अच्छे से बैंड कर लेते हैं इसे। देखिए इस तरह से हमने थोड़ा सा, आप देसी घी ले लें, रिफाइंड ले लें, जो भी आपके पास हो आप वो ले सकते हैं। मैंने घी लिया है, मैं घी में ये आटा गूंदूंगी। घी देसी घी है, गरम करके लिया है।
इसको थोड़ा थोड़ा डाल के इस तरह से हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि ये हमारा नाश्ता जो बहुत सॉफ्ट और अच्छा मुलायम सा बने, जिसके दांत नहीं हो वो भी खा सके आराम से। जितना हम इसमें घी ऐड करेंगे ना, उतना ही हमारा नाश्ता अच्छा सॉफ्ट बनेगा। इस तरह से हाथ से मल मल के इसे कर देंगे। थोड़ा सा हम घी और डालेंगे। एक बार मेरे तरीके से आप लोग ये वाला नाश्ता बना के देखना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और अच्छा नाश्ता बन के तैयार होगा। इसे बच्चे जिसके दांत नहीं है वो भी नाश्ता ये खा सकता है। सभी को बहुत पसंद आएगा ये नाश्ता। हमारे घर में तो हम तो चाय के साथ बना के खाते हैं ये नाश्ता बना के, तो बना के रख लेते हैं और जब भी चाय पीते हैं तब मन करा तभी लेके खा लेते हैं, या कभी हल्की फुल्की भूख लगी हो तो भी हम ये नाश्ता खा सकते हैं। इस तरह से इसे हम दोनों हाथों की सहायता से अच्छी तरह से मसल लेते हैं। देखिए इस तरह से, देखिए अच्छी तरह से हमारी बाइंडिंग अच्छी हो रही है। हाँ, हमारा आटा अच्छा इकट्ठा हो गया है। तो इसका मतलब इसमें हमने जो घी डाला है, मोयन जो डला है, इसमें परफेक्ट है और हमें इससे ज़्यादा नहीं डालना है। इसे अब बस थोड़ा थोड़ा पानी लेके हम इसको आटे को गूंद लेंगे। थोड़ा सा हम गुनगुना पानी लेंगे क्योंकि हमने घी में आटा गूंदा है तो हमें गुनगुना पानी लेंगे, नहीं तो घी हमारा इसमें जम सकता है। तो हमें थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना पानी लेना है। चलिए थोड़ा पानी लेके हम इसे गूंद लेते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और आटे को हम इस तरह से गूंदते रहेंगे। एकदम से इकट्ठा पानी ना डालें, नहीं तो हमारा आटा गीला हो सकता है। इसमें जब मोयन अच्छी तरह से घी पड़ा होता है ना, तो पानी भी बहुत कम लगता है आटे में, पानी ज़्यादा नहीं लगता। इसको हमें आटे को टाइट आटा, सख्त आटा गूंदना है। जैसे पूड़ी के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरह से हमें आटे को लगाना है। देखिए थोड़ा पानी डाला, इसी में हमारा आटा गूंद चुका है। अब थोड़ा सा और लेंगे पानी, बहुत हल्के हाथ से डालूंगी मैं पानी क्योंकि ज़्यादा पड़ सकता है पानी। इस तरह से है, इससे ज़्यादा हमें गीला नहीं करना है, नहीं तो हमारा जो नाश्ता है वो सही से नहीं बन पाएगा। अब इसे हम ढक के 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे, क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड की है तो सूजी को हमें अच्छी तरह से सेट होने के लिए रखना पड़ेगा।
देखिए 10 से 15 मिनट हो गए, आटे को देख लेते हैं कि आटा हमारा किस तरह से सेट हो चुका है। आटा हमारा देखना बिल्कुल सेट हो चुका है। चलिए अब हम क्या करेंगे, इन आटे को हाथ की सहायता से थोड़ा सा हम इसे इस तरह से चिकना कर लेते हैं। ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा ही करना है इस तरह से। अब हम इसकी लोइयाँ सी बना लेंगे, इस तरह से बना के चार हिस्सों में करके रख लेते हैं। अब हम एक हिस्से को इस तरह से लेंगे, एक साइड में करेंगे। हम इधर एक कपड़ा बिछा लेते हैं, चकला बेलन लेंगे, इस तरह से कपड़ा एक बिछा लेंगे, क्योंकि चकला जो है हमारा इसमें फिसलता है। चकला रखने से ये फिसलेगा उधर उधर, तो हम इसके नीचे कपड़ा बिछा लेते हैं। अब इसके ऊपर हम ये लेंगे, एक लोई को उठाएंगे इस तरह से और नाश्ता बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। किनारी अगर फट रही है तो इसमें कोई बात नहीं है, फटने दो। इस तरह से देखिए अब बेलन ले लेंगे, बेलन की सहायता से हम इसे बेल लेते हैं इस तरह से। देखिए हमें इतना मोटा रखना है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, मोटा पतला जिस तरह से भी आप रखना चाहें रख सकते हैं। मैंने इतना मोटा रखा है, ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है। इस तरह से आप भी रख लें इस तरह से। अब हम एक चाकू की सहायता से इसे काट लेते हैं, इस तरह से हम इसे काट लेंगे। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, जिस तरह से आपको शेप पसंद हो आप वो तरह से काट सकते हैं इसे। देखिए हमने मोयन घी इतना डाला है जिससे हमारा आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। इस तरह से साइड के निकाल देंगे हम। अब हम इसको बीच से आधा कर देंगे। हम थोड़े लंबे लंबाई में बनाएंगे नाश्ते को इस तरह से। इस तरह से हम नाश्ते को बना लेंगे। देखिए इस तरह से हम सारा नाश्ता इसी तरह से बना के रख लेते हैं। देखिए इस तरह से। चलिए सारा बना लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। देखिए इस तरह से मेरा सारा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। अब ये आखिरी बचा है, इसको भी हम कर लेते हैं इधर इस तरह से। देखिए इधर साइड के सारे निकाल देंगे। इससे काट के दिखाएंगे, इससे भी कट जाते हैं आराम से, बहुत आराम से इससे कटता है। देखिए इससे कितनी जल्दी से कटेगा।
देखिए, थोड़े से आटे में हमारा ढेर सारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। अब चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। बस फटाफट से, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट से बनके तैयार हो जाता है नाश्ता। गैस के ऊपर हमने कढ़ाई को चढ़ा दिया है। कढ़ाई में हमने डाला है रिफाइंड। रिफाइंड को गर्म होने की वेट करते हैं। जब गर्म हो जाएगा अच्छी तरह से तब हम एक एक अपना नाश्ता इसके अंदर डालेंगे। और देखिए, अच्छी तरह से कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम एक एक करके अपना नाश्ता इसके अंदर डालते जाएंगे। इस तरह से डालें, बहुत सावधानी से डालें नाश्ता कि उछल के ऊपर ना आ जाए या हाथ में कोई छींट वगैरह ना पड़ जाए। जितना आराम से कढ़ाई के अंदर आए उतना डालें। थोड़ी देर इसे हम ऐसे ही पड़ा रहने देंगे, बिल्कुल हम छेड़ेंगे नहीं। जब नीचे से अच्छी तरह से सिक जाएगा तब हम इसे पलटे पलटेंगे। देखिए, नीचे से सिक चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा पलट देते हैं। हिलाते डुलाते रहेंगे तो इसे चारों तरफ से हमारा नाश्ता अच्छी तरह से सिक जाए। देखिए, नाश्ता हमारा अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा हमें इसे तलना नहीं है, इसे हम निकाल लेते हैं। तेल अच्छी तरह से निकाल लें इसका। देखिए, जब तक तेल निकल रहा है इसका, हम जब तक कढ़ाई में दूसरा और नाश्ता डाल देते हैं।
देखिए नाश्ता बन के हमारा तैयार है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से सारा नाश्ता सेक लेते हैं। देखिए कितना अच्छे सिक के तैयार हुए हैं। चलिए सारा सेक लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। देखिए नाश्ता सारा बन के हमारा बिल्कुल तैयार है। इसे आप इकट्ठा नाश्ता बना लो और महीने भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होता जल्दी। इस तरह से देखिए सारा नाश्ता बनके हमारा तैयार है। कितना सुंदर और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। देखिए कितना सॉफ्ट और कितना स्पंजी बनके एकदम से तैयार हुआ है। हाथ में लेते ही एकदम टूट के देखिए कितना सॉफ्ट है। ये हर कोई खा सकता है, ये नहीं कि कोई दा, बिना दांत वाले भी खा सकते हैं इस नाश्ते को। बहुत सॉफ्ट बना है। चलिए कैसा लगा आप लोगों को हमारा ये नाश्ता? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर ज़रूर बताएँ कीजिए आप लोगों को हमारी रेसिपियाँ कैसी लगती हैं। चलिए मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ।